Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.
नमस्कार, हेलो, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। मैं अपनी टीम के साथ Hungry Spirits चैनल पे आपका स्वागत करती हूँ। आज हम लोग आपके फेवरेट comedian kapil sharma के ऊपर फिर से बात करने जा रहे हैं, क्योंकि आज हमारी टीम ने जब सुबह सुबह न्यूज़पेपर खोला तो उसमें kapil sharma की interview को पढ़ा और सब लोग भागे स्टूडियो में उस interview के ऊपर बात करने के लिए। तो उस interview में मेरी सजेशन ये है कि अगर मैं kapil sharma के क्वेश्चंस को रीड करती हूँ न्यूज़पेपर की तरफ से, तो बाबा तो आप kapil sharma बन के उसके जवाब दीजिए, ताकि हमारे जो ऑडियंस है, हमारे जो व्यूअर्स हैं, उनको सारी बात साफ साफ समझ में आए। क्या कहती है मेरी टीम?
हाँ बिल्कुल ठीक है मैडम, मैं बन जाता हूँ। मुझे नहीं तो गुलाटी साहब को भले ही बना दीजिए kapil sharma.
नहीं बाबा तो क्या बात करते हो, गुलाटी साहब को मौका दिया नहीं तो वो बने नहीं, आप ही बनो kapil sharma, आपकी आवाज भी थोड़ी थोड़ी मिलती है।
हाँ ये बात तो सही है मैडम कि मैं तो जॉनी लीवर का होता तो मैं बन जाता।
<laughs> जॉनी लीवर भी नहीं बन सकते आप।
हाँ हाँ चलो मैडम स्टार्ट करें, टाइम वो करें।
हाँ, हम लोग शुरू करते हैं क्योंकि interview लंबी है और हम नहीं चाहते हमारे ऑडियंस बोर हो। तो पहला सवाल जो पूछा गया kapil sharma से वो ये था कि सोनी ëntertainment चैनल ने एक स्टेटमेंट जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि दोनों पार्टी की रजामंदी से शो थोड़े समय के लिए ब्रेक ले रहा है। क्या ये फैसला इसलिए लिया गया है क्योंकि आप यानी kapil sharma को कि आप अपनी शराब पीने की आदत से लड़ रहे हैं और इसी वजह से आपको रिहैब सेंटर जाने की जरूरत है। ये रिहैब क्या होता है मैडम?
ये री है मैडम, वो जगह होती है, नशा छुड़ाऊ केंद्र नहीं होते जो जहाँ पे, हाँ जहाँ पे शराब छुड़ाई जाती है वहां पे रख के आते।
ओ दारू छुड़ाओ। ओ, मैडम मैडम ये आप चुटकी मत दीजिए, आपको सब पता रिहैब क्या होता है। बाबा तो आप सवाल का जवाब दीजिए।
मैं मैडम बंगलौर में हूँ।
बाबा, बाबा तोप, आप तो यहाँ बैठे हो मुंबई गुलाटी के स्टूडियो में।
ओए मैडम अब अकल का काम ले लो, बाबा तो बाबा तो नहीं है, बाबा तो बाबा kapil sharma है।
ओ,
हाँ तो मैं kapil जी की तरफ से मैं जवाब दे रहा हूँ। मैं बेंगलोर में हूँ, यहाँ मैं अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ले रहा हूँ। पिछले दस साल से मैं लगातार काम कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरा ब्लड प्रेशर और शुगर फ्लक्चुएट होने लगे थे।
शुगर भी बाबा तोप?
हाँ बिल्कुल यही लिखा है। हाँ
यही लिखा है, आप क्या बाबा तोप की जगह पे पढ़ रहे हो? यही लिखा है।
हाँ हाँ मैडम आगे देखो आगे। यार गुलाटी पीछे हट यार, तू क्या सर पे चढ़ चढ़ के तू खुद पढ़ने की कोशिश कर रहा है, मैं बोल रहा हूँ ना।
हाँ, ऊपर चढ़ जा रहे हैं। आप ही बन जाओ ना फिर। हाँ
हाँ सॉरी सॉरी सॉरी।
हाँ।
गुलाटी साहब थोड़ा पीछे रहिए, बाबा तो वो क्लियरली दिख नहीं रहा है।
तो वो आ, लिखते हैं कि जिसकी वजह से मेरी ब्लड प्रेशर शुगर फ्लक्चुएट होने लगे थे और बार बार तबीयत खराब हो जाती थी। उसी को ठीक करने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। सितंबर एंड तक मैं मुंबई वापस आ जाऊंगा पूरी तरह ठीक ठाक होके।
वेरी गुड वेरी गुड ये ये kapil sharma ने जवाब दिया है कि वो ठीक ठाक हो गए, सितंबर तक एंड तक आ जाएंगे। पर अगला सवाल जो उन्होंने पूछा kapil sharma से वो ये था कि क्या kapil sharma show off air होने का कारण टीआरपी है? क्योंकि टीआरपी पहले 4.3 थी और उससे कम होकर 1.9 रह गई है और ऑडियंस भी 7 मिलियन से 3.9 मिलियन पे आ गई है, तो ये क्या है?
जी मैं पहले भी कह चुका हूँ।
मैं एक सवाल पूछूं बाबा तो
हाँ हाँ पूछिए पूछिए।
ये टीआरपी क्या होती है?
टीआरपी होती मैं मैं जवाब दे दूं इसका।
आप दो ना दो ना, आपको तो सारे जवाब आते हैं।
हाँ टीआर टीआरपी होती है टेलीविजन रेटिंग पॉइंट। ये हाँ
ओ
ये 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 जो भाई हाँ।
नहीं, ये ये अच्छा अच्छा जवाब दे रहे हैं बाबा, तो इनको जवाब देने दीजिए क्योंकि बहुत सारे ऑडियंस को, व्यूअर्स को ये टीआरपी का पता नहीं है, वो सुनते जरूर है पर उनको ये आम लोगों को ये टीआरपी का गेम जो है वो समझ में नहीं आता। तो एक्चुअली आप गुलाटी साहब जवाब दीजिए और या मैं दूं, आप बताइए।
आ, आ- आप दे दीजिए मैडम आप दे दीजिए।
टीआरपी जो है ये टेलीविजन रेटिंग होती है जिसमें कि पता चलता है कि कौन सा शो कितने लोग देख रहे हैं, तभी इसी रेटिंग की वजह से जो सीरियल है हिट या फ्लॉप माना जाता है। टीआरपी हाई है तो सीरियल हाई है, टीआरपी लो है तो सीरियल लो है। इसीलिए बहुत सारे शो बहुत जल्दी तीन तीन चार चार महीने में बंद हो जाते हैं क्योंकि ऑडियंस उसको नहीं देखती है और टेलीविजन जो चैनल्स हैं वो टीआरपी से ही शो की कीमत का वो मुआयना करते हैं।
हाँ एड्स उसी हिसाब से महंगी महंगी एड्स मिलती
एड्स उसी हिसाब से जो होते हैं, एड एड जो देते हैं वो इसी टीआरपी को देख के ही एड देते हैं। तो ये हो गया टीआरपी का खुलासा। मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों को समझ में आ गया होगा। मैडम बबीता आपको भी समझ में आ गया होगा। जी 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 बाबा तो आगे पढ़िए, मुझे सब समझ में आता है, आगे पढ़िए आप। क्या बोला kapil ने?
तो ये kapil जी जवाब दे रहे हैं उसका कि जी मैं पहले भी कह चुका हूं कि मैं बार बार तबीयत खराब होने की वजह से मैंने खुद ने सोनी टीवी से रिक्वेस्ट की थी कि मैं थोड़ा ब्रेक ले लूं, हाँ, ताकि मैं रिकवर हो जाऊं और बार बार ये शूटिंग कैंसिल करने का टंटा जो है खत्म हो जाए। मेरे सोनी टीवी के साथ बहुत अच्छे संबंध हैं, उन्होंने कभी मुझे प्रेशराइज नहीं किया किसी चीज से, तो ये मेरा खुद का डिसीजन है।
बात तो सही बोल रहा है, मैं बोल रही हूँ आपको, बात kapil सही बोल रहा है। ऐसी बात में बंदा थक तो जाता ही है ना इतना लंबा काम कर करके।
हाँ मैडम अगला अगला सवाल पढ़िए अगला।
बड़ी जल्दी है गुलाटी साहब, अगला सवाल। हाँ, बिल्कुल सही है गुलाटी साहब सही बोले, टाइम अपने पास कम है। तो अगला सवाल है, जो पूछा गया कि अफवाहें ये भी हैं कि आप अपनी फिरंगी फ़िल्म की शूटिंग को खत्म कर करने में बिज़ी हैं, है ना? और राज, राजीव ढींगरा राजीव ढींगरा जो कि उनके बचपन के दोस्त हैं, वो आपकी फ़िल्म और शो दोनों के क्रिएटिव डायरेक्टर हैं और राजीव ढींगरा की कास्ट एंड क्रू से बिल्कुल भी नहीं बनती है। तो ये सवाल है कि क्या राजीव ढींगरा है कारण?
मैडम, जितने मुँह उतनी बातें होती है।
चार मुँह चार पत्ते।
असली मैडम आगे चले।
हाँ तो मैडम, ये कपिल जी की तरफ़ से मैं फिर बता दूँ कि मैं पढ़ रहा हूँ। मुझे शो के लिए क्रिएटिव चाहिए था तब, और राजीव ढींगरा ने मेरा साथ दिया। फिरंगी का शूट तो मार्च में ही लगभग खत्म हो गया था। मैडम, मैंने अपनी हार्ड अर्न मनी टीवी से ही कमाई है जो मैंने फिरंगी फ़िल्म पे लगाई है। तो
सॉरी सॉरी
तो जितनी भी लगाई है मैडम मतलब वो कमाई टेलीविज़न से ही है उनका कहना है।
ओके। मैडम बबीता पूरा जवाब सुनिए आप।
और पिक्चर हाँ।
kapil sharma का जो जवाब है बाबा तो वही पढ़ रहे हैं।
तो मैं क्या पागल हूँ जो अपना ही नुकसान करूँ और शाहरुख खान को वेट करवाऊं, जो मुझे एरोगेंट और ईगोइस्टिक कहते हैं, वो नहीं जानते कि मेरा और शाहरुख खान का क्या रिलेशन है। मैं उनकी बहुत इज़्ज़त करता हूँ। और रही बात इंतज़ार करवाने की सर पे, और मैं नहीं चाहता कि मैं किसी को भी इंतज़ार करवाऊं, चाहे वो कोई सुपरस्टार हो या ना हो।
ये बात तो सही है भैया, बंदा डाउन टू अर्थ लगता है इन बातों से।
That's why that's that that's why we love Kapil Sharma. That's why.
ओ अच्छा, वी लव kapil sharma, ठीक है ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे का सवाल है कि आप इंडिया के सबसे चहेते और बड़े comedian थे थे बोल दिया यहाँ पे, पर आज आपके साथ ना तो प्रोफेशनली कोई खड़ा है और ना ही पर्सनली खड़ा है, तो इस डाउनफॉल का क्या कारण है?
मैडम, बहुत से लोग प्लानिंग करते हैं मीडिया को कैसे हैंडल करे, पर्सनल लाइफ में कुछ और, बाहर कुछ और, दिल में कुछ और, और आ, मैनेज कुछ और करते।
बिल्कुल
Thank you madam for appreciation.
Shut up.
हाँ, तो ये मुझे समझ में नहीं आता कि ये कैसे होता है। मैं मैं अगर अपसेट हूँ तो मैं साफ कह देता हूँ मैं अपसेट हूँ। मैडम, मैं एक्चुअली जो अंदर हूँ वही मैं बाहर हूँ।
ये kapil sharma ने कहा है या आप कह रहे हो जो अंदर हो वो बाहर हो बाबा तो पर?
ये बात तो वैसे कपिल की मेरे दिल को छू गई कि मैं भी वैसा ही हूँ, जो अंदर हूँ जो बाहर हूँ। <laughs>
ये मैडम मैडम मैडम। अच्छा आ, मैडम बबीता जरा शांत रहिए। अगला सवाल है कि आपने Sunil grover से शराब पीकर झगड़ा किया और यहाँ तक कि उन पर जूता खींच के मारा, क्या ये कारण है आपके डाउनफॉल का?
मेरे और सुनील में जो कुछ भी हुआ वो महज एक झगड़ा नहीं, एक दुर्घटना थी।
मैं सुनील के साथ पूरा पूरा हफ्ता शूटिंग करता था जब ये घटित हुआ, जिसके लिए मैं भी, मैं अपनी गलती मान चुका हूं कि मैं हंड्रेड परसेंट गलत था। तो भाई मैं इतना कुछ हैंडल एक टाइम पे कर रहा था, कई बार चीजें नहीं हैंडल होती है, तो मैं भी तो एक इंसान हूं।
हाँ बात तो सही है, गलतियां तो इंसानों से ही होती हैं बाबा तो पर गुलाटी कई गलतियां करते रहते हैं दिन भर में, तो इनको कहाँ फांसी पे चढ़ा देते हैं, यहीं बैठे सामने मेरी छाती पे मूंग दलते रहते हैं।
तो मुझे माफ भी तो नहीं करती ना आप, माफ करती तो घर पे बुलाती ना।
तो माफ करते तभी सामने बैठे हो आप, बातें करते हो, घर पे बुलाओ
नहीं घर पे तो नहीं बुलाती ना।
अरे अच्छा मैडम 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 अगला सवाल।
आपको। हाँ, कि पूछते हैं कि आपकी और प्रीति सेमोस के काफी समय से रिलेशंस थे, ठीक है।
जी।
प्रीति जो पहले comedy नाइट विद kapil की क्रिएटिव हेड थी, फिर the kapil sharma show की और आपके बैनर के एस प्रोडक्शंस की भी क्रिएटिव रही। क्या उनके साथ ब्रेकअप होना ही आप पर असर कर गया? यानी कि उनके ब्रेक ब्रेकअप की वजह से ही आप ऐसे हो गए हैं जो आप नहीं कर पा रहे हैं। अब प्रीति और उनकी जो, हाँ मतलब ये कहना चाहते हैं।
मतलब दारू ज्यादा पीने लगी, ये कहना चाहती है?
और अब प्रीति और उनकी सिस्टर ने नीति, जिनका नाम नीति है, नया शो लॉन्च कर दिया है द ड्रामा कंपनी। पूछने का मतलब है कि ये ब्रेकअप ही आपके डाउनफॉल का वजह तो नहीं है। देखिए पेपर वाले कैसे कैसे बातें कर करके उनसे जवाब निकलवाना चाहते हैं। अब ये देखिए बाबा तो, पर kapil ने क्या जवाब दिया है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बा, हाँ बाबा तो बोली।
हाँ, मैंने कभी किसी को नहीं कहा मुझे छोड़ने को, या
मतलब बात सही है, छोड़ दिया।
मतलब kapil sharma ने लिखा मुझे, या आगे लिखा कि मुझे या मेरे शो को या मेरी टीम को छोड़ने को, ये भी लिखा है।
ओ
मेरे मन में किसी के लिए कोई रंज नहीं है। जब सुनील ने शो छोड़ा, मैंने उसे भी समझाया था कि हम साथ साथ में हैं तो बहुत मजबूत हैं, लेकिन वो अपना शो खड़ा करना चाहता था, तो भाई उसे हक है ये करने का। मैंने भी अपना शो खड़ा किया था। प्रीति ने बहुत पहले मुझे ज्वाइन किया था जब मैं comedy सर्कस करता था। मैंने बहुत मेहनत की यहां तक पहुंचने के लिए, है ना?
ये बात तो सही है बाबा तो।
बिल्कुल बिल्कुल राइट।
हाँ, तो उसका मेरी लाइफ में आना या जाना, ये बातें मुझे नहीं रोक सकती। मैं उसे उसके शो के लिए जरूर ऑल द बेस्ट कहता हूं, लेकिन मैं ये भी साथ में कहूंगा कि पर्सनल चीजें मेरे करियर में रुकावट नहीं बन सकती। ये मेरी सेहत है जिसने मुझे अफेक्ट किया और जिसे मैं बहुत जल्दी रिकवर करके जिसके ऊपर मैं जीत हासिल कर लूंगा और मैं वापस आऊंगा बहुत जल्द उसी फॉर्म में, उसी तरीके के साथ।
ये बात बिल्कुल बिल्कुल सही है। तो आ, आ, ये थे सवाल जवाब kapil sharma के जो आज के पेपर में छपे थे, जिसको देखकर हमारी टीम रुकी नहीं, स्टूडियो में आ गई ताकि ये सारे सवाल जवाब अपने ऑडियंस के साथ, अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करें। तो आप लोग के पास भी जो सवाल जवाब है वो हमें कमेंट के जरिए भेजिए और इस interview को आप शेयर कीजिए, क्योंकि सब लोग सेम पेपर नहीं पढ़ पाते हैं। यही हमारा वजह है, हमारी वजह है अपनी बातें कहने की आपकी, आपके लिए। तो मैं अपनी टीम से चाहूंगी कि और भी कुछ इन्फॉर्मेशन जब आपको मिलती है तो प्लीज स्टूडियो में आइए और बात कीजिए हमारे लोगों से।
हाँ मैडम, और मुझे ये भी पता चला है कि जैसे बोलते हैं सितंबर एंड तक मैं आ जाऊंगा तो अक्टूबर में मोस्ट प्रोबेबली kapil sharma show वापस शुरू होगा।
हाँ, आमीन आमीन, हाँ हो जाएगा, हो जाएगा।
भाई भाई इंशाअल्लाह भाई,
तो दोस्तों आ, हमारी टीम आपसे इजाजत चाहती है। आप Hungry Spirits चैनल ऐसे ही देखते रहिए और हमारी थोड़ी बहुत तारीफ तो कर दिया कीजिए, क्योंकि एप्रिसिएशन ही आगे चीजों को बढ़ाती है। आपकी कमेंट्स एक सलाह की तरह, सजेशन की तरह हमें जरूर दीजिए। प्लीज सब्सक्राइब भी कीजिए।
और हाँ, लाल बटन दबा के ना ये सब्सक्राइब कीजिए और साथ में ना वीडियो मैडम इनको बोलिए कि शेयर करने को, क्योंकि वीडियो शेयर करते हैं तो ना सिर्फ हमारा वीडियो लोगों तक पहुंचती है तो बल्कि kapil sharma के जो फैंस हैं उन तक भी kapil sharma की बात ये पहुंचेगी।
और मैं चाहती हूँ आज जो एंड है जो गुलाटी साहब कह रहे हैं और मैडम बबीता उनका सपोर्ट दें, क्योंकि ये दोनों हमेशा चुपचाप बस चुटकियां ही लेते रहते हैं।
धन्यवाद दर्शकों, हम ऐसे ही kapil sharma की अच्छी अच्छी बातें आपके साथ शेयर करते रहेंगे।
तो प्लीज subscribe, comment
और हाँ, हाँ, like, and spread this video.
और आज शाम को मिलना गुलाटी साहब
आठ बजे है ना, eight P M, eight P M, eight P M है ना।
Thank you, thank you so much, thank you, thank you team.
Okay, thank you.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.